Hi everyone, मैं Priyanka और आपका स्वागत है मेरे चानल Home and मजबूर में आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसी चीज़े दिखाने वाली हूँ जिनका यूज़ आप अपने living room यानी hall को decorate करने में कर सकते हैं इस सारे products मीशो से हैं और आपको इनके code वीडियो के description box और first comment में मिल जाएंगे चलिए वीडियो शुरू करते हैं मीशो इंडिया का number one earning app है यहाँ पर कोई भी zero investment के zero risk के अपना business शुरू कर सकता है earn किया हुआ profit margin directly bank account में credit हो जाता है आपको इस वीडियो के description box में और वीडियो के first comment में मीशो के download link मिल जाएगी इस link को use करके आप मीशो डाउन्लोड कर लीजी और आपको अपने first order रुपे 100 रुपीज या फिर flat 30% का discount भी मिल जाएगा मीशो पर आपको सारे products wholesale price पर मिलेंगे सबसे पहले मुझे ये दिखा carpet तो normally जो दरी type के carpet होते हैं पतले वाले ही मैं ऐसा इसलिए कहा दी क्योंकि मेरे घर में जो regular वाला carpet है वो काफी मोटा है बट वो बहुत expensive भी आता है तो ये दरी type में मुझे काफी sober design लगी ये देखिए front and back ये ऐसा है अगर आपके भी घर में एक main बड़ा वाला carpet है जो बहुत heavy है जिसे fold नहीं कर सकते जिसे roll ही करना पड़ता है और आप कभी change चाहते हैं तो ऐसा carpet तो आप ले सकते हैं ये जो carpet है ये काफी पतला है पतला isn't compared to जो मोटे वाले carpet आते हैं इन्हें fold करके आराम से almari में या फिर कहीं पर छोटी space में भी रखा जा सकता है next है ये moon lamp I know ये common है ये बहुत समय से popular हुआ है बट मैंने फिर भी इसे इस video में include किया है क्योंकि मैं भी चाहती थी कि मैं देखूँ ये सच में कैसा है जब मैंने इसे order किया तो मुझे normal plastic की ball लगी बट जब मैंने इसे on किया तो ये बहुत ही beautiful है इसमें काफी अच्छा texture है जो बहुत moon like है इसमें multiple lights है इसे tap करके light change कर सकते हैं बट मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगी जो एकदम basic इसकी moon के color की light है ना slightly yellow tone वो बहुत ही amazing है इसके साथ आपको एक wooden stand मिलेगा तो ये जो wooden stand आप देख रहे हैं तीन pieces में आता है बस इन्हीं जोड़ना होता है बहुत ही simple है and then जो इसका actual moon ball है इसे charge करने के लिए इसके साथ एक cable मिलेगी तो power bank या फिर mobile से आप इसे charge कर सकते हैं इसकी price है 549 रुपीज यहाँ एक button है on off करने के लिए बहुत ही सुन्दर और बहुत ही easy to maintain ये चीज़ है next है ये planters ये बहुत ही elegant planters है और इन्हें तीनों को साथ में ही रखना जरूरी नहीं है लेकिन वीडियो में दिखाने के हिसाब से मैं आपको तीनों साथ में रखके दिखा रहे हूँ इनकी price है 1803 अगर आप नीशों पर जाके देखेंगे तो आपको इनके सारे dimensions भी मिल जाएंगे इन तीनों को separate करके अलग-अलग जगह पर भी रखा जा सकता है या फिर एक साथ रखा जा सकता है बहुत ही pretty and amazing next है lights well lights and candles ऐसी चीज़ों से घर सुन्दर लगता ही है मैंने क्या किया है मैंने लिया है एक glass का vase ये जो vase है normal पानी पीने के glass से थोड़ा बड़ा है और इसके अंदर मैंने डाली है fairy light fairy light को मैंने connect कर दिया है power bank से जिसे मैंने पीछे छुपा दिया है ये देखिए इस तरह से एक vase में या फिर glass में किसी पुरानी bottle में आप lights रखेंगे तो बहुत ही सुन्दर लगती है bottles में रखना बहुत common हो गया है तो मैंने ये vase ले लिया जो की normal glass का बड़ा version है आप चाहें तो सुन्दर से काच के bowls में भी ऐसे fairy lights रख सकते हैं किसी occasion पर दिवाली पर भी इस तरह से आप decorate कर सकते हैं सबसे last जो मैं आपको देखा रही हूँ ये है बहुत ही simple जा gramophone तो इसके बारे में अगर मैं बात करूँ जो इसका bottom है ये heavy है wooden है लेकिन जो इसका top है जो आप brass टाइप के finish का देख रहे हैं ये काफी lightweight material का है ये सिर्फ show का है तो इसमें जो भी handles जो भी चीज़े दी है ये कुछ भी घूमती नहीं है ये सिर्फ show की है इसकी price है 241 रुपीस बहुत ही simple yet attractive ये piece लगा मतलब आप इसे अपने living room में in fact अगर आपके घर के किसी और space में भी आपने कुछ show piece बना रखा है तो आप वहाँ पर भी इसे यूज़ कर सकते हैं मीशो पर order place करने के लिए वीडियो के description और first comment में दिये गए code को आप मीशो में search box में type कर सकते हैं या फिर आपको वीडियो के description और first comment में ही दी गई link पे क्लिक करना है और आप जिस product के link पे क्लिक कर रहे हैं वो product खुल जाएगा उसे select कीजे अगर कपड़ा है तो size होगा quantity select कीजे add to cart कीजे उसके बाद mode of payment select कीजे फिर proceed पे क्लिक करें अगर आप खुद के लिए खरीद रहें तो exact amount डाले दाकि जो profit margin है वो zero रहें और order place करें I hope आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया हो तो वीडियो के ज़रूर like करें और channel के subscribe करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई